गुलाम नबी आज़ाद ने आज कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दिया। उन्होंने पाँच पन्नों का एक अपना रेजिग्नेशन लेटर जो है उसको मीडिया में रिलीज़ किया। ज़्यादा बातचीत करने वाले कांग्रेस पार्टी के राज्यसभा के सांसद Imran Pratapgarhi जी हमारे साथ हैं। आज़ाद साहब ने पाँच पन्ने की चिट्ठी लिखी है और कांग्रेस पार्टी के अंदर एक जो हम यहाँ पे जहाँ चौबीस अकबर रोड में खड़े वहाँ एक बड़ा स्ट्रॉन्ग बज़ ये है कि कहीं ना कहीं उनके मन में राज्यसभा सीट ना मिलने की ही टीस थी जिसने आज ये रूप दिखाया है।
नहीं, मुझे नहीं लगता। आ, आ, क्योंकि मैं राज्यसभा चुनाव के बाद उनसे मिलने गया था। मेरी तकरीबन डेढ़ घंटे उनसे बात हुई थी। मैंने उनसे कहा था कि आप हमारे सरपरस्त हैं, बुजुर्ग हैं, आपका आशीर्वाद रहे हम बच्चों पर, हम नए लोग कुछ बेहतर काम करना चाहते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई टीस रही होगी। हालाँकि वो गए हैं तो हम सबको दुख है। आ,
तो जो पाँच पन्ने की चिट्ठी में उन्होंने आपके नेतृत्व के बारे में, आपकी पार्टी के बारे में, यहाँ तक कि खुल के उन्होंने डेढ़ पन्ने का तो राहुल गांधी पे ही पूरा हमला बोल दिया है, उसे कैसे देखते हैं आप?
उन्होंने उनके विदाई समारोह में जो नरेंद्र मोदी जी ने आँसू बहाए थे, उन आंसुओं का कर्ज उतारा है। दरअसल वो पूरी तरह से उन आंसुओं का कर्ज उतारने वाली बात है। जबकि उदयपुर चिंतन शिविर में सोनिया जी ने कहा था कि ये पार्टी का कर्ज उतारने का समय है। तो पाँच दशक का उनका राजनीतिक जीवन है, बहुत सारा पार्टी का कर्ज भी उनके ऊपर है, तो ये उसको उतारने का समय है। और ऐसे समय में जब सोनिया जी बीमार हैं, विदेश में अपना चेकअप कराने, इलाज कराने गई हैं, ऐसे समय में आप त्यागपत्र देते हैं और बहुत सारे अनर्गल आरोप आरोप लगाते हैं, आप नेतृत्व पे सवाल खड़ा करते हैं। मैं देश से पूछना चाहता हूं कि विपक्ष का कौन सा ऐसा नेता है जो राहुल गांधी जितना मुखर होकर के महंगाई के मुद्दे पर, जीएसटी के मुद्दे पर लड़ रहा है? कोई नहीं लड़ रहा है। ऐसे समय में आपका पार्टी छोड़ना ये साफ-साफ इशारा करता है कि आप नरेंद्र मोदी के आंसुओं का कर्ज उतार रहे हैं।
निजी हमला तक बोल गए राहुल गांधी पे।
इससे बुरी बात क्या हो सकती है? आप बहुत वरिष्ठ व्यक्ति हैं, आपको वरिष्ठ लोगों की तरह व्यवहार भी करना था। जा रहे थे, जाने का मन बना लिया था, तो इस तरह के निजी हमले नहीं करने चाहिए थे। अब कार्यकर्ता उत्तेजित होगा, वो निजी आलोचना करेगा, निजी जवाब देगा। ये परंपरा कांग्रेस की परंपरा नहीं रही है। तो आपको अगर त्यागपत्र भी देना था तो राहुल जी आप एक नई पीढ़ी को सामने लेकर के आ रहे हैं, उनके नेतृत्व में तमाम नए लोग पार्टी से जुड़ रहे हैं और नई पौध तैयार हो रही है। ऐसे में हमारे वरिष्ठ लोगों को उस नई पौध की रहनुमाई करना चाहिए, अगुवाई करना चाहिए, ना कि सवाल खड़ा करना चाहिए। भारत जोड़ो यात्रा प्रारंभ हो रही है, महंगाई के खिलाफ राहुल गांधी जी डिटेन हो रहे हैं, सात-सात घंटे थाने में बैठे रहते हैं। ऐसे समय में साथ देने के बजाय आप आरोप लगाओगे तो ये तो कहीं से भी नेतृत्व के प्रति न तो वफादारी है, न पार्टी की बेहतरी सोचने का कोई प्रयास है।
अच्छा इमरान जी, पंद्रह अगस्त को यहीं पर हम लोग थे तो गुलाम नबी आज़ाद साहब खुद तिरंगा लेके सबसे पहले चले, उनके साथ में राहुल गांधी थे, पीछे प्रियंका जी थी तिरंगा लिए हुए, उनके साथ आनंद शर्मा जी थे। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी ने ये शो किया था कि अब चीज़ें सेटल है, अब अगला नया ट्रांजिशन फेज जो है उस लेवल पे चलेगा। तो दस दिन में ऐसे क्या होगा, इक्कीस अगस्त को तो वो वीर भूमि पे भी गए थे पुष्प अर्पण करने के लिए। तो आपको लगता है इतने दिनों में क्या वजह रही होगी?
आप वो तस्वीर उठा के देखिए, किस तरह से उस तस्वीर में भी आपको राहुल जी और प्रियंका जी आज़ाद साहब को सम्मान देते हुए दिखेंगे।
जी।
उस तस्वीर के पूरे फ्रेम में आपको सम्मान प्रदर्शित होगा। ऐसे में ऐसा क्या हो गया? आपके हिसाब की कमेटी बन रही है, आपकी मर्ज़ी के हिसाब से पार्टी आपको फोरम उपलब्ध करा रही है, आप पीसी कर रहे हैं आकर के, और एक दिन आप बताते हैं कि 2013 के बाद से जो है वो नेतृत्व ने ये कर दिया, वो कर दिया। ये तो सीधे सीधे कहीं ना कहीं एक राजनीतिक महत्वाकांक्षा है जो भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा पहुँचाने की महत्वाकांक्षा है। और इस उम्र में जब आपको पार्टी के नए नेतृत्व का स्वागत करना चाहिए और उनके लिए मार्ग प्रशस्त करना चाहिए, ऐसे समय में आप पार्टी नेतृत्व पे सवाल खड़ा करें और वो भी अनर्गल आरोप लगा करके, वो चिट्ठी का मुँह तो निबंध प्रतीत होता है ना, पूरा निबंध लिख दिया आपने पाँच पेज का। तो रिश्तों की ये नाजुक डोरें तोड़ी थोड़ी जाती हैं, अपनी आँखें दुखती हों तो फोड़ी थोड़ी जाती हैं। अगर आपको कोई शिकायत थी तो शिकायतें तो हम सबको भी बहुत हैं। शिकायत तो हमें है कि जब राहुल गांधी डिटेन हो रहे थे महँगाई के मुद्दे पर तो आप अपने घर बैठे थे। हमें ये शिकायत है कि जब बिल्किस के मुद्दे पर पूरी कांग्रेस पार्टी मुखरता से लड़ रही है, आप एक ट्वीट नहीं कर रहे हैं, आप एक बयान नहीं दे रहे हैं, आप जनता के सरोकारों पर बोल कहाँ रहे हैं? तो फिर आपको क्या अधिकार रह जाता है नेतृत्व से सवाल करने का? आप जनता के सरोकारों पर नेतृत्व से ज़्यादा मुखर होकर के लड़ते हुए दिखिए, उसके बाद सवाल खड़ा करिए। राहुल जी के अलावा विपक्ष में कौन बोल रहा है इस समय? सिर्फ़ राहुल गांधी बोल रहे हैं, सिर्फ़ राहुल गांधी लड़ रहे हैं। ऐसे में जब सीबीआई है, ईडी है, पुलिस है, जाँच एजेंसियाँ हैं, उस समय में राहुल जी के साथ वही चल पाएगा जो डरेगा नहीं। पैंतीस सौ इकहत्तर किलोमीटर की यात्रा है, हम तमाम देश भर का स्वागत करते हैं और तमाम वरिष्ठ नेताओं का भी स्वागत कर सकते हैं कि 35 किलोमीटर तो चलिए, 35 किलोमीटर छोड़िए, तीन पैंतीस सौ छोड़िए, 35 चलिए, तब तो लगे कि आप भारत जोड़ने के प्रयास में हैं। अगर हम राहुल जी भारत जोड़ रहे हैं, आप कांग्रेस जोड़िए ना, अगर आपको शिकायत है तो।
नहीं, ये उन्होंने ये उन्होंने अपनी चिट्ठी में ही लिखा है, जो बीजेपी और सबने बड़ा वायरल कर दिया कि कांग्रेस भारत जोड़ो की बात करते पहले कांग्रेस तो जोड़ लीजिए। ये आज़ाद साहब ने अपनी चिट्ठी में लिखा है।
उस चिट्ठी में लिखी गई महत्वपूर्ण बात जो है उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि उसे वायरल कौन कर रहा है? भाजपा वायरल कर रही है ना। उनकी चिट्ठी की बात को वायरल कौन कर रहा है? भाजपा वायरल करे। तभी तो मैं कह रहा हूँ ना कि वो नरेंद्र मोदी के आंसुओं का कर्ज उतार रहे हैं जो विदाई समारोह में बहे थे। तो ज़ाहिर सी बात है, आ, वो ये कह रहे हैं कि कांग्रेस जोड़िए। राहुल गांधी जी कांग्रेस जोड़ने का कितना और प्रयास करें, देश जोड़ने का प्रयास करें। महँगाई पर राहुल गांधी, रोज़गार पर राहुल गांधी, अग्निपथ पर राहुल गांधी, जीएसटी पर राहुल गांधी, कोविड पर राहुल गांधी, हर जगह राहुल गांधी खड़े हैं। आप कहाँ हैं? आप भी तो इतने बड़े नेता हैं, इतना बड़ा कद आपका, कहाँ है? आप कहाँ हैं? आपको तो बोलना चाहिए ना, आप क्यों नहीं लड़ रहे? आप खड़े हुए ना बिल्किस के मुद्दे पे, चलिए हम सब आपके पीछे खड़े हैं।
कह रहे हैं कि नई पार्टी बनाएँगे, जम्मू कश्मीर में जाके चुनाव लड़ेंगे।
मुझे लगता है अब स्वास्थ्य भी उनका अच्छा नहीं है, तो अब राजनीति से संन्यास का समय है। नहीं, पार्टी बना के अगर भाजपा को फायदा पहुंचाने का कोई प्रयास है तो फिर क्या किया जा सकता है? ठीक है, बना ले, उससे मुझे नहीं लगता कि उनका कोई फायदा होगा, भाजपा को जरूर फायदा हो सकता है। अंततोगत्वा बात वही है कि आप आंसुओं का कर्ज उतार रहे हैं, जबकि सोनिया जी ने मुखर होकर के उदयपुर चिंतन शिविर में कहा था कि ये समय पार्टी का कर्ज उतारने का है। और क्या दे दे पार्टी आपको? बयालीस वर्ष मुख्यमंत्री, लोकसभा सांसद, राज्यसभा सांसद, नेता प्रतिपक्ष, सब कुछ तो रहा, पार्टी ने क्या कुछ नहीं दिया। अब इसके बाद भी शिकायत है कि हमारी बात नहीं सुनी जा रही है, तो पार्टी में लोकतंत्र है, नए लोग आते हैं, नई लोगों की भी बातें सुनी जाती हैं, तो सबको सहर्ष स्वीकार करना चाहिए।
तो ये थे Imran Pratapgarhi जी हमसे बात करते हुए। कैमरा पर्सन अजय ठाकुर के साथ मैं सुप्रिया भारद्वाज, Aaj Tak, दिल्ली।